नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका knowledge vaani यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम UKSSSC के द्वारा हाल ही में आयोजित कराए गए Group-C के पेपर का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। दोस्तों ये आपका जो एग्ज़ाम था ये आपका 25 नवंबर 2018 को ये एग्ज़ाम हुआ है। और बता दें कि ये जो आपका एग्ज़ाम था ये आपका पोस्ट कोड 80 और 120 से लेकर 126 के लिए ये आपका एग्ज़ाम कराया गया था, जिसमें विभिन्न प्रकार की पोस्टें जैसे सहायक समीक्षा अधिकारी, कंप्यूटर डाटा एंट्री ऑपरेटर, पर्यवेक्षक, सहायक समाज कल्याण अधिकारी, अपर निजी सचिव, यहाँ पर आप देख सकते हैं समीक्षक, अनुवादक, विभिन्न प्रकार की पोस्टों के लिए ये आपका एग्जाम 25 नवंबर 2018 को आयोजित करवाया गया है। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आज की इस वीडियो में कि इस पेपर का सॉल्यूशन क्या था, और इस वीडियो के लास्ट में हम आपको जो है पेपर की आंसर की भी अवेलेबल करवा देंगे और डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक दे देंगे। आप जो है वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें और डिस्क्रिप्शन से जो है इसकी ऑफिशियल आंसर की भी डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों ये जो सेट होगा जिसको हम सॉल्व करेंगे ये आपका सेट डी होगा, और आप हमें बताइएगा कि आपके जो है एग्जाम में कितने मार्क्स बन रहे हैं। तो आप जो है वीडियो को बिना स्किप करें शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि सभी क्वेश्चंस को हमने आसान और डिटेल में एक्सप्लेन, एक्सप्लेनेशन दिया है, ताकि ये आपको आगे आने वाले फ्यूचर Group-C के जो भी एग्जाम्स होंगे उसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो जाए। तो इसलिए आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। तो पेपर में पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से जिस वाक्य में दही का सही लिंग निर्णय होता है वह वाक्य कौन सा है। यानी कि जो आपको ये ऑप्शंस दिए हैं यहाँ पर आपको इनको पढ़ना था और जो वाक्य दही का सही लिंग निर्णय करता है उसको सिलेक्ट करना था। तो इसका आंसर बताने से पहले हम आपको बता दें कि जो इकारांत शब्द होते हैं, यानी कि जिनके अंत में बड़ी ई की मात्रा लगी रहती है, जैसे नदी, रोटी, टोपी, वो प्रायः स्त्रीलिंग शब्द होते हैं। यानी कि जो इकारांत शब्द होते हैं वो प्रायः स्त्रीलिंग होते हैं, लेकिन इसके कुछ अपवाद भी हैं। फॉर एग्जाम्पल दही, हाथी, पानी। दही, हाथी, पानी ये भी इकारांत शब्द हैं, लेकिन ये इसके अपवाद हैं, यानी कि ये पुल्लिंग शब्द होते हैं, ना कि स्त्रीलिंग। तो दही आपका होगा पुल्लिंग शब्द। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ऑप्शन सी दही खट्टा है, तो इस वाक्य से पता लगता है कि जो दही है वो एक पुल्लिंग शब्द है। तो इसका आंसर होना था ऑप्शन सी। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी, दही खट्टा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुमित्रा नंदन पंत को सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों बता दें कि जो सुमित्रा नंदन पंत थे इनका जन्म कौसानी बागेश्वर में 20 मई 1900 को हुआ था। ये कवि और लेखक दोनों थे और इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से 1968 में चिदम्बरा के लिए सम्मानित किया गया था और इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार नहीं मिला है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर जो रहेगा ऑप्शन बी रहेगा, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो सुमित्रा नंदन पंत जो थे इनको भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और 1968 में चिदम्बरा के लिए सम्मानित किया गया था। और इनको बता दें कि इनको यानी 1961 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया है, जो सुमित्रा नंदन पंत हैं। तो इनको सिर्फ दो ही पुरस्कार मिले हैं, भारतीय ज्ञानपीठ 1968 में और पद्म भूषण 1960। पेपर में नेक्स्ट क्वेश्चन था कि उदंत मातृंड नामक जो समाचार पत्र था इसके प्रथम संपादक कौन थे। तो दोस्तों पहले इसका आंसर बता देते हैं। जो उदंत मातृंड था इस समाचार पत्र के प्रथम संपादक थे पंडित जुगल किशोर। ऑप्शन सी रहेगा इसका सही आंसर, पंडित जुगल किशोर। अब बता दें कि जो उदंत मातृंड था ये दोस्तों हिंदी का प्रथम समाचार पत्र था और इसका प्रकाशन 30 मई 1826 से कलकत्ता से हुआ था। याद रखिएगा कि जो इसका प्रकाशन था वो 30 मई 1826 में कलकत्ता से हुआ था और इसके जो प्रथम संपादक थे वो पंडित जुगल किशोर थे। तो इसका आंसर ऑप्शन सी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कारक चिन्हों को और क्या कहा जाता है। तो दोस्तों जो कारक चिन्ह होते हैं इनको प्रसर्ग भी कहते हैं। तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पे सही आंसर। बता दें कि जो कारक होते हैं यानी कि संज्ञा या सर्वनाम का वाक्य के अन्य पदों से जो संबंध बताता है उसको कारक कहते हैं। और हिंदी में आठ कारक होते हैं और इन सब कारकों के चिन्ह होते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कर्ता कारक हो गया, कर्ता ने इसका चिन्ह हो जाता है, कर्म को, कर्म का चिन्ह को हो जाता है। इसी तरह से इन ये जो चिन्ह होते हैं इनको हम प्रसर्ग भी कहते हैं। तो इसका आंसर जो रहेगा ऑप्शन बी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्ति जिसने प्रेस, रेडियो, टीवी, वृत्तचित्र, फिल्म, विज्ञान संप्रेक्षण का ऐसा कोई माध्यम नहीं जिसके लिए उन्होंने सफलतापूर्वक लेखन कार्य ना किया हो। तो ये जो स्टेटमेंट है ये किस व्यक्ति के लिए कहा जा रहा है ये बताना है। तो दोस्तों बता दें ये बहुमुखी प्रतिभा के जो धनी व्यक्ति थे इनका नाम था मनोहर श्याम जोशी। तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पे सही आंसर। तो ये जो स्टेटमेंट है दोस्तों ये मनोहर श्याम जोशी के लिए कहा गया है। बता दें कि जो मनोहर श्याम जोशी हैं ये आधुनिक हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ गद्यकार, उपन्यासकार, व्यंग्यकार, पत्रकार, दूरदर्शन धारावाहिक लेखक, जनवादी विचारक, फिल्म पटकथा के लेखक, उच्च कोटि के संपादक, कुशल प्रवक्ता और स्तंभ लेखक भी थे। दोस्तों बता दें कि जो मनोहर श्याम जोशी थे इनको हम लोग, बुनियाद, नेताजी कहीन और मुंगेरी लाल के हँसी सपने आदि धारावाहिकों के लेखक भी ये रहे थे और इन्हीं जो धारावाहिकों के कारण जो है इनको ख्याति प्राप्त भी हुई थी जो मनोहर श्याम जोशी थे। तो ये जो स्टेटमेंट है दोस्तों ये मनोहर श्याम जोशी के लिए है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीचे दिए गए विकल्पों में खंडन का विलोम शब्द क्या है। तो खंडन का विलोम शब्द होता है दोस्तों मंडन, तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी। तो मंडन था इसका सही आंसर। नेक्स्ट था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से प्रत्येक शब्द में जो है संधि कौन सी है। तो दोस्तों अगर आप प्रत्येक का संधि विच्छेद करेंगे तो इसका संधि विच्छेद आएगा प्रति धन एक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रति के अंत में छोटी ई और ए का ए, ई और ए मिलके यहाँ पर आपका ये बना रहा है। तो जहाँ पर ई और ए मिलके ये बनाता है तो ये जो नियम होता है ये यण संधि का होता है। तो यहाँ पर दोस्तों यण संधि है, इसका सही आंसर रहना था ऑप्शन ए यण संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से पुर्तगाली भाषा का शब्द कौन सा है? तो पुर्तगाली शब्द दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन सी था पादरी। और बता दें इसके अन्य जो पुर्तगाली शब्द होते हैं जो कि महत्वपूर्ण है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये हैं अलमारी, आलपीन, कमरा, कमीज़, कर्नल, काजू, गमला, गोभी, चाबी, पपीता, बाल्टी, बोतल, मिस्त्री आदि। ये सभी शब्द जो हैं आपके पुर्तगाली भाषा के शब्द हैं, इनको भी आप याद रखिएगा क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी रहना था। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि लिपि का अर्थ है। तो लिपि जो दोस्तों होती है इसको लेखन प्रणाली भी कहा जाता है। तो लिपि या लेखन प्रणाली का अर्थ होता है किसी भी भाषा की लिखावट या लिखने का ढंग। तो ध्वनियों को लिखने के लिए जो चिन्ह प्रयोग किए जाते हैं वही लिपि कहलाते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर रहना था ध्वनि चिन्हों का लिखित रूप। तो ध्वनि चिन्हों का लिखित रूप जो रहता है वो लिपि होता है। आंसर रहना था ऑप्शन बी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा जो है देशज शब्द है। तो देशज दोस्तों वे शब्द होते हैं जो क्षेत्रीय प्रभाव के कारण या परिस्थिति व आवश्यकता के जो अनुसार बनकर प्रचलित हो जाते हैं, जिनका रूप बदल जाता है। जैसे थैला, गड़बड़, पेट, पगड़ी, लोटा, टांग, ठेठ इत्यादि शब्द जो हैं दोस्तों देशज शब्द होते हैं। यहाँ पर दोस्तों ढींग जो शब्द था ये भी एक देशज शब्द है, तो इसका आंसर जो रहना था ऑप्शन सी रहना था। तो ढींग जो है ऑप्शन सी ये देशज शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीचे दिए गए विकल्पों में हिकारत शब्द का अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों हिकारत का जो वैसे अर्थ होता है घृणा, नफरत और उपेक्षा। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी उपेक्षा। तो हिकारत का जो अर्थ है वो उपेक्षा है, तो ऑप्शन सी होगा सही आंसर। नेक्स्ट था कि नीचे दिए गए विकल्प, विकल्पों में से मूर्धन्य वर्ण कौन से हैं। बता दें दोस्तों जो मूर्धन्य वर्ण होते हैं वो आपका मूर्धन्य वर्ण में ट वर्ग आता है, और जो मूर्धन्य वर्ण होते हैं इनका उच्चारण स्थान मुंह के भीतर की ऊपरी छत का अगला भाग होता है। तो मुंह के भीतर ऊपर छत का जो अगला भाग है उसका प्रयोग किया जाता है इनको बोलने के लिए। और जो ट वर्ग है जिसमें ट, ठ, ड, ढ, अणा आते हैं, ये सभी आपके मूर्धन्य वर्ण हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए ट, जो कि एक मूर्धन्य वर्ण का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि पाहन ज्यो आए हो गांव में शहर के, मेघ आए बड़े बन ठन के संवर के। तो यहाँ पर ये पंक्तियाँ जो हैं इसमें कौन सा अलंकार है ये बताना था। तो दोस्तों बता दें यहाँ पर जो है उत्प्रेक्षा अलंकार है। बता दें कि जो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है इसमें उपमेय में उपमान की संभावना होती है, और इसकी जो पहचान का तरीका है इनमें जो है आपको ज्यों शब्द जो आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, ज्यों शब्द मानो, मनु, मनुहु, जानो, जनु, जनहु, ज्यों, ये शब्द आते हैं जो उत्प्रेक्षा अलंकार होता है उनमें। तो जहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार की पंक्तियाँ होंगी उन वहाँ पर आपको जो आपके सामने आ रहे हैं यहाँ पर वे शब्द आपको दिखाई देंगे। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए उत्प्रेक्षा अलंकार।
पेपर में नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नए पत्ते जो रचना है इसके रचनाकार कौन हैं। तो नए पत्ते के रचनाकार थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो ऑप्शन डी होना था इसका सही आंसर। और बता दें कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की अन्य जो रचनाएं हैं उनमें हैं कुकरमुत्ता, मास्को डायलॉग्स, स्फटिक शिला, गीत गूंज और प्रेम संगीत। ये जो रचनाएं हैं ये भी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की हैं, जो आपके आगे आने वाले एग्जाम्स में पूछी जा सकती हैं। तो आप इन सभी रचनाओं के साथ इसको भी याद रखिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन था कि निम्न में से दिए गए विकल्पों में से जो निश्चयवाचक सर्वनाम को बताता है वो कौन सा है। तो यहाँ पर पहले इसका आंसर बता देते हैं। तो दोस्तों निश्चयवाचक सर्वनाम है यहाँ पर ऑप्शन सी यह। तो सर्वनाम के बारे में तो आप दोस्तों जानते ही होंगे, जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं। और जो दोस्तों निश्चयवाचक सर्वनाम है ये एक सर्वनाम का ही प्रकार होता है। और ये जो प्रकार है ये निकट या दूर के व्यक्तियों या वस्तुओं का निश्चयात्मक संकेत जिन शब्दों से हमें प्राप्त होता है उसे ही हम निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। और दोस्तों निश्चयवाचक सर्वनाम के जो उदाहरण होते हैं उनमें यह, वह, ये, वे, ये जो हैं ये चार आते हैं जो निश्चयवाचक सर्वनाम होते हैं, तो इनका प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर इसका आंसर रहना था ऑप्शन सी यह। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि व्याकरणिक दृष्टि से शब्दों को उनके प्रकार के आधार पर कितने वर्गों में बांटा जाता है। यानी कि यहाँ पर व्याकरण की दृष्टि से शब्दों के प्रकार बताने हैं। तो व्याकरण की दृष्टि से कहें या फिर रूप या प्रयोग के आधार पर कहें तो जो दोस्तों शब्द होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। तो इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी दो। और बता दें जो ये दो प्रकार हैं इनके नाम है विकारी शब्द और अविकारी शब्द। यानी व्याकरण के आधार पर शब्द के जो दो प्रकार हैं वो होते हैं विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द दोस्तों ऐसे शब्द होते हैं जिनमें लिंग, वचन और कारक के आधार पर जो है परिवर्तन हो जाता है। यानी कि अगर हम पुल्लिंग से स्त्रीलिंग करते हैं या वचन बदलते हैं या कारक बदलते हैं तो जो विकारी शब्द होते हैं ये भी बदल जाते हैं। और इनमें जो है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया आते हैं। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया जो है विकारी शब्द के उदाहरण हैं, जबकि अविकारी शब्दों में लिंग, वचन, कारकों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और इनमें जो है क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादिबोधक जो शब्द हैं वो आते हैं। डिटेल आपके सामने है। तो शब्द व्याकरण के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, विकारी और अविकारी। इसका सही आंसर रहना था ऑप्शन डी दो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पेपर में पूछा गया वो था कि दांत काटी रोटी होना इस मुहावरे का क्या अर्थ है। तो दांत काटी रोटी होने मुहावरे का जो अर्थ होता है ये होता है पक्की दोस्ती होना। तो यहाँ पे इसका सही आंसर रहना था ऑप्शन बी पक्की दोस्ती होना। तो ये था इस मुहावरे का अर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि निम्न में से दिए गए विकल्पों में कौन सा महाप्राण व्यंजन है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम देखें जो छ है तो छ जो है दोस्तों ये च वर्ग का दूसरा वर्ण है। तो हर वर्ग का दूसरा और चौथा वर्ण जो होता है ये महाप्राण व्यंजन होता है या महाप्राण वर्ण होता है। तो इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन ए छ। तो छ जो है दोस्तों यहाँ पर महाप्राण वर्ण है, जबकि ज, च और प ये नहीं होंगे, क्योंकि जो ज है दोस्तों ये च का तीसरा वर्ण है और च तो पहला वर्ण हो गया, प पहला वर्ण हो गया, तो पहला और तीसरा वर्ण नहीं होते हैं महाप्राण, वो अल्पप्राण होते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों महाप्राण जो है वो दूसरा वर्ण और चौथा वर्ण होता है, जो भी वर्ग होते हैं। जैसे क वर्ग है तो क वर्ग में दूसरा यानी कि ख और चौथा यानी कि घ जो है ये जो है महाप्राण होंगे। तो इस तरह से यहाँ पर जो छ था जो कि च वर्ग का दूसरा वर्ण है ये आपका महाप्राण होना था। तो इसका आंसर जो था वो ऑप्शन ए था छ। और बता दें कि जो ये महाप्राण होते हैं इन वर्णों के उच्चारण में मुख से जो हवा है वो अधिक निकलती है। और प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा व्यंजन जैसा कि हमने आपको बताया कि वो जो होता है वो महाप्राण व्यंजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से अविकारी शब्द कौन सा है। तो दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि अविकारी शब्द वो शब्द होते हैं जिनमें लिंग, वचन और कारक का प्रभाव नहीं पड़ता है, यानी कि इनके बदलने पर इनमें कोई प्रभाव नहीं आता है। तो इसके उदाहरण जो हैं वो क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादिबोधक होते हैं। यहाँ पर अगर आप देखें लड़का, तो लड़का जो है दोस्तों एक संज्ञा है, तो संज्ञा तो विकारी शब्द में आ गया। वह जो है ये सर्वनाम है, ये भी आपका विकारी शब्द में आ जाएगा। जो ऑप्शन डी है अच्छा, ये विशेषण है जो कि विकारी शब्द में आएगा। लेकिन अगर यहाँ पे आप ऑप्शन सी देखेंगे तो ये जो है दोस्तों एक क्रिया विशेषण है और इस क्रिया विशेषण जो होता है ये अविकारी शब्द में आता है। तो इसका जो आंसर होना था वो ऑप्शन सी होना था यहाँ, जो कि एक अविकारी शब्द है और यहाँ जो उदाहरण है ये क्रिया विशेषण का उदाहरण है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि मृगांक जो शब्द है ये किसका पर्यायवाची शब्द है। तो मृगांक जो दोस्तों पर्यायवाची होता है ये चंद्रमा का होता है। ऑप्शन डी होना था यहाँ पे इसका सही आंसर। बता दें कि चंद्रमा के जो अन्य पर्यायवाची शब्द हैं वो हैं सुधांशु, रकापति, मृगांक, द्विजराज, विधु, मयंक, सुधाकर, हिमकर, कलाधर, इंदु आदि। ये सभी जो हैं ये चंद्रमा के ही पर्यायवाची होते हैं। इनके साथ साथ आप इनको भी याद रखिएगा। तो ये 20 क्वेश्चन तो हो गए हिंदी के। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट जो है क्या पूछे गए थे एग्जाम में क्वेश्चंस। पेपर में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि कालिदास के किस रचना में हिमालय को औषधि प्रस से उल्लेखित किया गया है। तो काफ़ी हार्ड क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में। तो बता दें कि जो हिमालय को औषधि प्रस्थ जो उल्लेख किया गया है ये कालिदास के कुमार संभव नामक जो इनकी रचना है इनमें कहा गया है। बता दें कि ये चारों रचनाएं जो हैं कालिदास की हैं, लेकिन हिमालय को औषधि प्रस्थ कहा गया है कुमार संभव में। ऑप्शन डी होगा सही आंसर। और बता दें कि इस महाकाव्य में हिमालय का वर्णन किया गया है, पार्वती की तपस्या, वसंत आगमन, शिव पार्वती विवाह और कार्तिकेय के जन्म आदि का जो वर्णन है इसी जो ग्रंथ है कालिदास का कुमार संभव इसमें किया गया है। तो यहाँ पे इसका आंसर रहना था ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि एंड्रॉयड है एक, तो एंड्रॉयड जो है दोस्तों एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। यहाँ पे इसका सही आंसर ऑप्शन ए होना था। बता दें कि जो एंड्रॉयड है ये आजकल हर स्मार्टफोन में आता है। और बता दें कि जो एंड्रॉयड है ये गूगल के द्वारा विकसित एक open source mobile operating system होता है जो कि लिनक्स पर आधारित है। इसको दोस्तों शुरुआत में 23 सितंबर दो में रिलीज़ किया गया था, ये डेट आप याद रखिएगा। तो जो एंड्रॉयड है ये ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, इसका सही आंसर ऑप्शन ए होना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से श्री बद्रीनाथ धाम का प्रमुख मंदिर कौन सा है? तो जो बद्रीनाथ धाम है इसका जो प्रमुख मंदिर है वो है दोस्तों राजबद्री। इसका आंसर जो रहना था वो ऑप्शन सी रहना था। बता दें कि बद्रीनाथ में ही भगवान बद्रीनाथ की माता का माता मूर्ति मंदिर भी स्थापित किया गया है। तो भगवान बद्रीनाथ की माता माता मूर्ति का जो मंदिर है ये भी बद्रीनाथ में ही है, इसको भी आप याद रखिएगा। और जो राजबद्री है ये श्री बद्रीनाथ धाम का एक प्रमुख मंदिर है। तो इसका आंसर जो रहना था ऑप्शन सी रहना था, राजबद्री। दोस्तों अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 जो है पूछा गया है रीजनिंग का। यहाँ पर देखें आप three star five equal to two five zero nine लिखा है। इसी तरह से दो स्टेटमेंट दिए हैं, बाकी पूछ रहा है कि सिक्स स्टार एट कितना होगा। तो यहाँ अगर आप ध्यान से देखें जो पहला नंबर है तीन, इसका वर्ग इन्होंने लास्ट में लिखा है करके जीरो नाइन, और इसी तरह से पाँच का वर्ग पच्चीस जो है इन्होंने शुरू में लिखा है। इसी तरह से बाकी इसमें भी यही किया है, जो पहले जो इन्होंने नंबर है चार का वर्ग करके सोलह लास्ट में लिख दिया है और छः का वर्ग करके स्टार्टिंग में लिख दिया है। इसी तरह से सात का वर्ग करके जो है उनचास ये आगे आ गया और पाँच का वर्ग जो स्टार्टिंग का था वो पच्चीस करके पीछे आ गया। तो इसी तरह से अगर आप यहाँ पर छः स्टार आठ निकालेंगे तो जो छः का वर्ग होगा तो छत्तीस पीछे आ जाएगा और आठ का वर्ग चौंसठ आगे आ जाएगा। तो आंसर आगे आ गया आपका सिक्स फोर थ्री सिक्स। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी। तो इसका आंसर था ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से उत्तराखंड का वृष्टि छाया क्षेत्र कौन सा है? तो वृष्टि छाया क्षेत्र मतलब कि रेन शेडो रिजाइन, जहाँ पर अधिकतर बारिश होती है। तो जो रेन शेडो रिजाइन था उत्तराखंड का वो था दोस्तों ट्रांस हिमालय, ऑप्शन ए होना था यहाँ पे इसका सही आंसर। बता दें कि जो ट्रांस हिमालय है ये तिब्बत हिमालय क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है और ये महान हिमालय के उत्तर में स्थित है। और इस जो ट्रांस हिमालय है इस क्षेत्र में काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और कैलाश नाम की जो पर्वत श्रेणियां हैं वो भी ट्रांस हिमालय के अंतर्गत शामिल की जाती हैं। तो उत्तराखंड का वृष्टि छाया क्षेत्र जो है वो ट्रांस हिमालय है, ऑप्शन ए होना था इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा पत्र में कितने अनुच्छेद थे? तो जो मानव अधिकार थे उसके, उसकी जो सार्वभौमिक घोषणा पत्र जो जारी किया गया था उसमें कितने अनुच्छेद थे ये बताना था। तो उसमें दोस्तों अनुच्छेद थे तीस। तो इसका आंसर रहना था ऑप्शन सी थर्टी। बता दें कि जो मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा थी इसको संयुक्त राष्ट्र संघ ने 10 दिसंबर 1948 यानी 10 दिसंबर 1948 को पेरिस फ्रांस में इसको जारी किया था और इसमें जो है कुल 30 अनुच्छेद थे। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेठी का सूर्य मंदिर जो है वो अवस्थित है। तो जो प्लेठी का दोस्तों सूर्य मंदिर है इसका सही आंसर रहना था ऑप्शन डी देवप्रयाग विकासखंड में। तो देवप्रयाग विकासखंड में जो है पलेठी का सूर्य मंदिर स्थित है। बता दें कि जो ये पलेठी का सूर्य मंदिर है ये मंदिर भगवान भास्कर को समर्पित है और इसका निर्माण सातवीं सदी में हुआ था और ये टिहरी गढ़वाल जिले में है। तो ये डिटेल भी आप याद रखिएगा। तो पलेठी का सूर्य मंदिर है देवप्रयाग विकासखंड में, ऑप्शन डी होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भारत में लीड बैंक योजना की शुरुआत कब हुई? तो भारत में दोस्तों जो लीड बैंक योजना है इसकी शुरुआत हुई थी 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर, ऑप्शन बी होगा यहाँ पे सही आंसर। बता दें कि जो ये लीड बैंक योजना होती है इसमें एक निश्चित बैंक को विशिष्ट एरिया के अंतर्गत एक लीड बैंक घोषित कर दिया जाता है और ये बैंक जो होता है सरकार की नीतियों के क्रियान्वयन में सहायता करता है और उनको ये विशेष रूप से जो है ग्रामीण एरिया जो होता है उसमें सर्वे का काम करता है, सर्वेक्षण करता है और अपने एरिया में स्थित उन उपक्रमों का पता लगाता है जिनके विकास के लिए लोन की आवश्यकता है। तो ये सभी काम जो है ये लीड बैंक योजना के अंतर्गत होते थे और ये जो शुरू की गई थी ये की गई थी 1969 में। ऑप्शन बी होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सभासार पुस्तक जो है इसके लेखक कौन है? तो बता दें जो सभासार पुस्तक थी इसके लेखक सुदर्शन शाह थे, तो ऑप्शन ए होगा यहाँ पे इसका सही आंसर। और बता दें कि जो सुदर्शन शाह है इनको सूरत कवि के नाम से भी जाना जाता है, तो सभासार पुस्तक भी इन्हीं की है, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि इंदिरा गांधी नहर जो है ये कहाँ से प्रारंभ होती है? तो दोस्तों जो इंदिरा गांधी नहर है ये प्रारंभ होती है हरिके बैराज से, तो ऑप्शन ए होगा यहाँ पे सही आंसर। तो हरिके बैराज से जो है इंदिरा गांधी नहर निकलती है। बता दें कि ये जो नहर है ये राजस्थान की एक प्रमुख नहर है और इसका पुराना नाम राजस्थान नहर था। यह नहर जो है दोस्तों सतलज और व्यास नदियों के संगम पर निर्मित हरिके बांध यानी कि हरिके बैराज से निकलती है। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए हरिके बैराज। पेपर में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से बगड़वाल नृत्य जो है वो किया जाता है। तो दोस्तों जो बगड़वाल नृत्य है वो नीति घाटी में किया जाता है, तो इसका आंसर रहना था ऑप्शन ए नीति घाटी। तो याद रखिएगा जो बगड़वाल नृत्य है ये नीति घाटी में जो है किया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि सल्तनत काल में दाग और चेहरा प्रथा की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो ये क्वेश्चन थोड़ा यहाँ पे घुमा के पूछ लिया गया है, तो क्वेश्चन को दोबारा पढ़ते हैं। सल्तनत काल में दाग यानी कि घोड़ा दागने और चेहरा प्रथा यानी कि सैनिकों का चेहरा लिखने की जो प्रथा थी इसकी शुरुआत किसने की थी? तो एनी डाउट ये दो शुरुआत की थी, ये की थी अलाउद्दीन खिलजी ने। ऑप्शन सी होना था इसका सही आंसर। बता दें कि अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन देने और स्थायी सेना रखने की प्रथा जो थी इसकी शुरुआत भी की थी। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह प्राकृतिक हादसा कौन सा है जिसमें प्रसिद्ध नृत्यांगना जिनका नाम था प्रोतिमा बेदी, इनका जो है इनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये कौन सा हादसा था? तो दोस्तों ये था मालपा भूस्खलन। तो ऑप्शन डी होना था इसका सही आंसर। बता दें कि जो ये मालपा भूस्खलन था ये भूस्खलन 18 अगस्त उन्नीस को मालपा गांव, जो कि पिथौरागढ़ जिले में है, वहां पर आया था और इसमें प्रसिद्ध नृत्यांगना प्रोतिमा बेदी की मृत्यु हो गई थी। तो इसका आंसर रहना था ऑप्शन डी मालपा भूस्खलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिवर्ष अर्थ आवर जो है ये मनाया जाता है, इसका आरंभ कहाँ से हुआ? तो बता दें कि जो अर्थ आवर है तो इसकी जो शुरुआत थी ये ऑस्ट्रेलिया से हुई थी, ऑप्शन डी होना था इसका सही आंसर। बता दें कि ये 2007 में सिडनी ऑस्ट्रेलिया से शुरू किया गया था और इसकी शुरुआत जो है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ यानी कि world wide fund for nature के द्वारा शुरू की गई थी। और बता दें कि वर्ष 2018 में जो अर्थ आवर था ये 24 मार्च 2018 को हुआ और ये साढ़े आठ से रात के साढ़े आठ से साढ़े नौ बजे तक रहा। बता दें ये जो अर्थ आवर आंदोलन है ये हर वर्ष 28 मार्च को स्थानीय समय के अनुसार शाम साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक हर घर, मोहल्ले, दफ्तरों और अन्य स्थानों पर विद्युत का प्रयोग बंद करके केवल मोमबत्ती का प्रयोग इसमें किया जाता है। ये जो आंदोलन है, ये जो अर्थ आवर होता है और इसकी शुरुआत 2007 से सिडनी ऑस्ट्रेलिया से डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के द्वारा शुरू की गई थी। इसका सही आंसर रहेगा option D Australia. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पे पूछा है कि रोज राजी जनजाति है ये अपने निवास स्थान को क्या कहती है? तो अगर दोस्तों हम यहाँ बात करें राजी जनजाति की, तो जो राजी जनजाति है ये अपने निवास स्थान को कहती है रोतुड़ा। तो ऑप्शन सी होगा इसका यहाँ पे सही आंसर। और बता दें जो ये जनजाति है राजी, ये जनजाति मुख्यतः पिथौरागढ़ में निवास करती है और इनकी बोली को मुंडा कहते हैं। तो इनकी बोली जो है मुंडा है और ये काष्ठ शिल्प में निपुण होती है। ये इस जनजाति के जो लोग होते हैं वो लकड़ियों के काम में ज़्यादा निपुण होते हैं और इनके मुख्य जो देवता हैं उनका नाम बागनाथ है। ये डिटेल भी याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो राजी जनजाति का जो निवास स्थान है वो रतुड़ा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है रीजनिंग का। रीजनिंग का क्वेश्चन में पूछा गया है कि जेड बराबर 78, एक्ट बराबर 72, तो बैट बराबर कितना होगा? तो यहाँ पर अगर आप देखें तो जो जेड है तो ये दोस्तों छब्बीसवां वर्ण होता है इंग्लिश लेटर्स का, तो छब्बीसवां लेटर होता है। इसमें आप मल्टीप्लाई कर दीजिए थ्री की, तो आपका आंसर आएगा 78। तो ये पहले वाला निकल जाएगा। इसी तरह से अगर आप एक्ट की तरफ चलते हैं तो ए जो है आपका ये पहला है, प्लस जो सी है ये तीसरा लेटर है, प्लस टी जो है आपका बीसवां लेटर है। इन तीनों को अगर आप जोड़ेंगे तो आपका आएगा यहाँ पर 24, और 24 में अगर आप 3 की गुणा करोगे तो आपका 72 आएगा। तो इस तरह से ये ट्रिक जो है जेड में भी लग गई, एक्ट वाले में भी लग गई, इसी तरह से बैट में भी लग जाएगी। तो बी जो है दोस्तों ये आपका दूसरा वर्ण है, प्लस ए जो है आपका पहला लेटर है, प्लस टी जो है आपका बीसवां लेटर है। तो आप इन तीनों को जोड़ेंगे तो आपका आएगा 23, और 23 में अगर आप 3 की गुणा करेंगे तो आपका आएगा 69, उनहत्तर। तो इसका आंसर होना था ऑप्शन डी 69। तो जो 36 वाला क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो इसका आंसर जो है ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि चंपावत के बालेश्वर मंदिर से प्राप्त अभिलेख जो हैं वो किस शासक से संबंधित हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि जो पिछला अभी Group-C का एग्जाम गया था जिसका सॉल्यूशन हमने आपको प्रोवाइड कराया था, उसमें ये पूछा गया था कि जो बालेश्वर मंदिर है वो किस जिले में है, तो ये चंपावत में है। तो ये कई बार एग्जाम में आ चुका है। तो दोस्तों चंपावत के बालेश्वर मंदिर से जो प्राप्त अभिलेख था वो था क्राचल देव शासक का। तो इसका आंसर रहेगा option B Krachal Dev. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में जनहित याचिका यानी कि पिल, जिसकी फुल फॉर्म होती है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, तो भारत में जो जनहित याचिका की शुरुआत है वो कब की गई? तो दोस्तों भारत में जनहित याचिका की शुरुआत जो थी 1986 से की गई। ऑप्शन बी होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। और बता दें जो पिल होती है यानी कि जो जनहित याचिका होती है, इसमें ये जो है भारतीय कानून में सार्वजनिक हित की रक्षा के लिए इसमें मुकदमे का प्रावधान किया जाता है। तो जो सार्वजनिक हित से संबंधित जो भी इसकी रक्षा करने के लिए जो है मुकदमे का जो प्रावधान है वो इस जनहित याचिका के अंतर्गत ही किया जाता है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन बी 1986 इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट है कि हर्षिल क्षेत्र में सेब की जो विल्सन प्रजाति है ये विकसित की गई किसके द्वारा? तो हर्षिल क्षेत्र में सेब की जो विल्सन प्रजाति थी दोस्तों ये विकसित की थी फ्रेडरिक विल्सन ने। ऑप्शन बी होना था इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि मिशन इंद्रधनुष जो है ये किससे संबंधित है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मिशन इंद्रधनुष जो था दोस्तों ये टीकाकरण से संबंधित था। ऑप्शन ए होना था इसका करेक्ट आंसर। और बता दें कि ये जो मिशन इंद्रधनुष था ये 25 दिसंबर 2014 को शुरू किया गया था और इसमें 2020 तक जो टीकाकरण का लक्ष्य है उसको रखा गया था। तो 25 दिसंबर 2014 को मिशन इंद्रधनुष शुरू किया गया था जो कि टीकाकरण से रिलेटेड था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कसार देवी का जो मंदिर है वो स्थित है। तो जो कसार देवी का दोस्तों जो मंदिर है ये आपका ऑप्शन, इसका सही आंसर आएगा ऑप्शन ए कश्यप चोटी। तो कश्यप चोटी पर स्थित है। बता दें कि ये जो मंदिर है यानी कि जो कसार देवी का मंदिर है ये उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में स्थित है और यहाँ पर माँ दुर्गा के आठ रूपों में से एक रूप जिसका नाम है देवी कात्यायनी, तो देवी कात्यायनी की पूजा की जाती है और ये जो मंदिर है ये कश्यप चोटी पर स्थित है। ऑप्शन ए होगा यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीरू मीरू कार्यक्रम जो है ये किससे संबंधित था? तो नीरू मीरू जो कार्यक्रम था ये दोस्तों जल संरक्षण से संबंधित था। ऑप्शन सी होना था इसका करेक्ट आंसर। बता दें कि ये जो कार्यक्रम था ये वर्ष दो हज़ार, 2000 में आंध्र प्रदेश से शुरू किया गया था। तो नीरू मीरू कार्यक्रम जो है ये जल संरक्षण से संबंधित है। ऑप्शन सी होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि उत्तराखंड पर प्रथम गोरखा आक्रमण कब हुआ? तो दोस्तों बता दें कि जो उत्तराखंड है उस पर प्रथम गोरखा आक्रमण किया गया था सत्रह सौ इक्यानवे में, ऑप्शन बी। और बता दें कि 1790 में यानी कि 1790 में जो है गोरखों ने कुमाऊं यानी कि अल्मोड़ा को जीता था और सत्रह सौ इक्यानवे में इन्होंने जो गोरखे थे इन्होंने गढ़वाल पर आक्रमण किया था, लेकिन वो इस आक्रमण में हार गए थे। और तो उत्तराखंड पर जो है सत्रह सौ इक्यानवे में जो है गोरखा ने आक्रमण किया। ऑप्शन बी होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि किसने कहा था कि आज़ादी लगभग हमारी पहुंच में है और इसे किसकर पकड़ लेना है। तो ये स्टेटमेंट दोस्तों दिया था महात्मा गांधी ने। ऑप्शन सी होगा यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अमोघ अमोघभूति जो है ये किस शासक जो था किस वंश का था? तो अमोघ भूति जो था दोस्तों ये कुणिंद वंश का था, ऑप्शन ए होगा करेक्ट आंसर। और बता दें कि ये कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था जो अमोघ भूति था, तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस द्वीप को अब कलाम द्वीप के नाम से जाना जाता है? तो जो व्हीलर द्वीप है ऑप्शन बी, इसको अब कलाम द्वीप के नाम से जाना जाता है, तो ऑप्शन बी होना था यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर, व्हीलर द्वीप। बता दें कि जो व्हीलर द्वीप है ये भारतीय राज्य ओडिशा में स्थित है और इसका जो प्रयोग है वो भारत अपने प्रक्षेपास्त्र कार्यक्रम के परीक्षण केंद्र के रूप में करता है और 27 जुलाई 2017 को इसका ये नाम रखा गया था जो कलाम द्वीप है व्हीलर द्वीप का। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी व्हीलर द्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि नीचे दिए गए विकल्पों में से किसके द्वारा शक्ति पत्रिका का जो प्रकाशन है वो किया गया? तो शक्ति पत्रिका का प्रकाशन जो है बद्रीदत्त पांडे के द्वारा किया गया था, ऑप्शन डी होना था इसका करेक्ट आंसर। और बद्रीदत्त पांडे ने 15 सितंबर 1918 को जो है इस पत्रिका का संपादन करना शुरू किया था। तो 15 सितंबर 1918 को शक्ति पत्रिका का प्रका-, जो प्रकाशन था वो हुआ था बद्रीदत्त पांडे के नेतृत्व में। और बता दें कि जो, अ, ये शक्ति पत्रिका थी ये अल्मोड़ा अखबार जो कि अठारह सौ इकहत्तर में शुरू किया गया था उसके बंद होने के बाद प्रारंभ किया गया था। तो 1918 में शक्ति पत्रिका का प्रकाशन बद्रीदत्त पांडे के द्वारा शुरू किया गया, ऑप्शन डी होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों यहाँ पर रीजनिंग का, और पूछ रहा है कि 25 पैसे और 50 पैसे के कुल सिक्के 380 हैं और इनका मूल्य 130 है, तो 50 पैसे के कितने सिक्के होंगे उनको निकालना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मानना है कि जो एक्स सिक्के हैं वो 25 पैसे के हैं और जो वाई सिक्के हैं वो आपके 50 पैसे के हैं, तो इनका रेट क्या निकलेगा 25x, और इसी तरह से इनका रेट निकल जाएगा 50 वाई। और अगर इनका कुल करें ये जाएगा पच्चीस एक्स प्लस पचास वाई, तो और ये जो कुल रेट है ये किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एक सौ तीस रुपये के बराबर। तो इसको लिख लेते हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों पच्चीस एक्स प्लस पचास वाई इक्वल टू एक सौ तीस। लेकिन दोस्तों यह ध्यान रखें कि यहाँ पर जो पच्चीस एक्स है ये भी पैसे में है, पचास वाई ये भी पैसे में है, जबकि एक सौ तीस जो है रुपये में है। तो इसको आप सौ की गुणा करेंगे तो दो जीरो और लग जाएंगी, तो ये आपका जो है किसमें बदल जाएगा, पैसों में बदल जाएगा। अब ये बिल्कुल करेक्ट हो गई और इसमें आप पच्चीस से भाग दे दीजिएगा तो आपका इसका आंसर आएगा x plus two y equal to x plus two y equal to आपका आ जाएगा पाँच सौ बीस। तो एक इक्वेशन ये बनेगी। और दोस्तों यहाँ पर हमने मान लिए हैं पच्चीस पैसे के एक्स सिक्के हैं और पचास पैसे के वाई सिक्के हैं, तो कुल सिक्के होंगे हमारे एक्स प्लस वाई, लेकिन कुल सिक्के इन्होंने तीन सौ अस्सी दिए हैं, तो यानी कि एक इक्वेशन हमारी ऐसे बनेगी x plus y equal to three eighty. तो यहाँ पर दोस्तों ये दो इक्वेशन बन गई हैं, अगर आप इनको माइनस करेंगे तो यहाँ पर इसका आपका सिंपली आंसर आ जाएगा टू वाई माइनस वाई यानी कि वाई इक्वल टू, और 520 में से अगर आप एक, पाँच सौ बीस में से अगर आप कितना माइनस करेंगे 380, तो आपका आएगा 140। तो यहाँ पर दोस्तों वाई जो हमने माना था वो 50 पैसे के सिक्के माना था, तो जो वाई जो सिक्के हैं यानी कि 50 पैसे के जो सिक्के हैं वो 140 हैं। इसका आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तो ऑप्शन ए होना था इसका सही आंसर। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तराई भाबर में पटवारी और कानूनगो की जो नियुक्ति है इसके नियम सर्वप्रथम कब निर्धारित किए गए? तो तराई भाबर में पटवारी और कानूनगो की नियुक्ति के जो नियम थे ये सबसे पहले निर्धारित किए गए थे अठारह सौ सत्तानवे में। तो ऑप्शन ए होना था इस क्वेश्चन का यहाँ पर सही आंसर। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा प्रथम नाभिकीय परीक्षण जो है कब किया गया? तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने प्रथम अपना जो न्यूक्लियर टेस्ट था यानी कि नाभिकीय परीक्षण था वो किया था 16 जुलाई 1945 को। तो ऑप्शन डी होना था इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि गढ़वाल और कुमाऊं के पर्वतीय क्षेत्र में हाथ से बने कागज के प्रयोग का वर्णन जो है ये किसके द्वारा किया गया है? दोस्तों ये किया है वर्णन वाल्टन ने। ऑप्शन बी होना था इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर। तो गढ़वाल और कुमाऊं के जो पर्वतीय क्षेत्र हैं उनमें हाथ से बने कागज के प्रयोग का वर्णन वाल्टन के द्वारा किया गया। पेपर में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ष 2017 से 18 में उत्तराखंड राज्य के सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी में क्षेत्रों के योगदान का घटता क्रम सही अनुक्रम में कौन सा है? तो यानी कि जो वर्ष 2017 से 18 में जो उत्तराखंड राज्य है उसका जो सकल घरेलू उत्पाद है उसमें किन क्षेत्रों का योगदान जो है सबसे ज़्यादा है, किसका कम है, इसको आपको घटते क्रम में लिखना है। तो अब हम यहाँ पे बता दें कि सबसे अधिक जीडीपी में योगदान जो है वो पर्यटन क्षेत्र का है जो कि द्वितीयक क्षेत्र का है। तो इस हिसाब से पहला तो द्वितीयक क्षेत्र होगा, उसके बाद सेवा क्षेत्र आता है यानी कि तीसरा क्षेत्र, और कृषि जो सबसे कम योगदान देता है उत्तराखंड की जीडीपी में वो प्राथमिक क्षेत्र में आता है, तो ये सबसे लास्ट में आ जाएगा कृषि का। तो यहाँ पर इसका सही क्रम हो गया ऑप्शन ए, पहले आएगा द्वितीयक, फिर तृतीयक और प्राथमिक। तो जो द्वितीयक क्षेत्र है ये उत्तराखंड की जीडीपी में सर्वाधिक योगदान देता है जो कि पर्यटन क्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट और ये पूछा गया है कि फड़का नौली और पेटशाल के जो शिलाश्रय हैं इनकी खोज किसने की थी? तो दोस्तों फड़का नौली और पेटशाल के शिलाश्रय की जो खोज है ये डॉक्टर यशोधर मठपाल के द्वारा की गई। ऑप्शन बी होगा करेक्ट आंसर। और बता दें कि डॉक्टर यशोधर मठपाल ने जो फड़का नौला है इसकी जो खोज थी उन्नीस सौ पिचासी यानी कि 1985 में, और जो ये पेटशाल शिलाश्रय है इसकी खोज 1989 में की थी डॉक्टर यशोधर मठपाल के द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर होना था यहाँ पर ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा आता है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा जो है दोस्तों बे ऑफ फंडी यानी कि फंडी की खाड़ी में आता है। ऑप्शन बी होना था यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि भारत में जीएसटी पारित करने वाले राज्यों में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है, यानी कि जीएसटी को पारित करने वाला उत्तराखंड भारत का कौन सा राज्य है ये बताना था। तो उत्तराखंड दोस्तों भारत का पांचवा राज्य है जिसने जीएसटी यानी कि गुड्स एंड सर्विस टैक्स को पारित किया। और दोस्तों जो उत्तराखंड है इसने 2 मई 2017 को, 2 मई 2017 को जो है दोस्तों इस नियम को पारित किया था, जो जीएसटी है, एसजीएसटी इसको। और बता दें कि जो जीएसटी है ये पूरे भारत में लागू हुआ था 1 जुलाई 2017 से, इसको आप जानते ही होंगे। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता में बाजरे के दाने गुजरात के स्थलों से प्राप्त हुए थे, वे स्थल कौन से हैं ये बताना है। तो गुजरात के ये स्थल हैं लोथल और रंगपुर। करेक्ट आंसर होना था ऑप्शन बी लोथल और रंगपुर, जो कि हड़प्पा सभ्यता में बाजरे के दाने यहाँ से प्राप्त हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि बेलछड़ा प्रपात स्थित है, तो बेलछड़ा प्रपात जो है दोस्तों ये जनपद पिथौरागढ़, तो पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। ऑप्शन सी होना था इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि टी ए एल मैन्युफैक्चरिंग सॉल्यूशंस के द्वारा विकसित भारत का प्रथम औद्योगिक रोबोट कौन सा है, यानी कि इंडिया का फर्स्ट इंडस्ट्रियल रोबोट कौन सा है, तो इसका आंसर होना था option D B R A B O, यानी कि ब्राबो। और बता दें ये जो कंपनी है T A L manufacturing solution, ये कंपनी पुणे महाराष्ट्र में है और भारत का प्रथम इंडस्ट्रियल जो रोबोट था ये ब्राबो, ये इसी के द्वारा बनाया गया। और ये दोस्तों क्वेश्चन जो है ये एक साल पुराना करंट का क्वेश्चन है, 2017 में ही आया था, 2017 में बना था, ये वहाँ से पूछा गया है। तो देख सकते हैं आप कि जो Group-C के एग्जाम है उसमें एक साल पुराना करंट का जो क्वेश्चन है वो भी पूछे जा रहे हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि नी-, नीचे दिए गए विकल्पों में से हारुल नृत्य की जो विषय वस्तु है कौन सी है, तो जो हारुल नृत्य है उसकी विषय वस्तु पांडवों के जीवन पर आधारित जो है उस पे है, तो ऑप्शन डी होगा यहाँ पे क्लिक, अ, सही आंसर, पांडवों के जीवन पर आधारित। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर रीजनिंग का पूछा गया है कि एक स्कूल की घंटी सात बार बजने में बारह सेकंड का समय लेती है, तो इसे तीन बार बजने में जो है समय कितना लगेगा। तो यहाँ पर दोस्तों इसमें थोड़ी सी ट्रिक के चल ट्रिक के हिसाब से इसको क्वेश्चन को सोल्व करना पड़ेगा। यहाँ पर जो घंटी बजती है सात बार, इसको आपको छः बार लेके चलना है। तो मान लीजिए छः बार जो बजती है वो बारह सेकंड में बजती है, और इसी तरह से अगर तीन यानी कि दो बार बजने में उसको कितना टाइम लगेगा, तो अगर आप इसको सोल्व करेंगे twelve into two upon six, तो आपका जो आंसर है वो इक्वल टू आएगा फोर सेकेंड। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों यहाँ पर होना था ऑप्शन सी चार सेकंड। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थानीय बोली में थारू परिवार जाना जाता है, तो स्थानीय बोली में जो थारू परिवार है उसको किस नाम से जाना जाता है दोस्तों, इसको जाना जाता है संघ नाम से। ऑप्शन सी होना था यहाँ पे करेक्ट आंसर संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है रीजनिंग का, तो रीजनिंग के दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं और ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आसानी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये यहाँ पर जो लुप्त शब्द है ये यहाँ पर क्या आएगा वो बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इन्होंने क्या करा है कि पंद्रह और जो तेरह है इसमें देखिए गैप जो है यहाँ पर दो का गैप है, प्लस टू का गैप है। उसके बाद इन दो को छोड़िए, इसके बाद चौदह और बारह में जो है फिर प्लस दो का गैप है। इस तरह से फिर आप चौबीस और छब्बीस को छोड़ देंगे तो जो यहाँ पे संख्या आएगी उसमें और तेरह में दो का गैप होना चाहिए, और ये जो संख्या है दूसरे वाली पहले वाले से छोटी होनी चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों ग्यारह आएगा, तो ग्यारह और तेरह के बीच में जो है दो का ही गैप रहेगा और इस हिसाब से ये बिल्कुल करेक्ट आ जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर जो होना था वो होना था ऑप्शन सी ग्यारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पिथौरागढ़ का जो उत्तर पूर्वी भूखंड है वो प्राचीन काल में क्या कहलाता था? तो जो पिथौरागढ़ का उत्तर पूर्वी भूखंड है उसको प्राचीन काल में सीरा राज्य कहते थे। ऑप्शन बी होना था यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि नीचे के दिए गए जो विकल्प हैं उनमें कौन सा एक लक्षण भारतीय गणतंत्र के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है? तो भारतीय गणतंत्र का जो संविधान है उसका कौन सा लक्षण नहीं है? तो राज्यपाल की नियुक्ति यहाँ पर साफ क्लियर पता लग रहा है कि राज्यपाल की नियुक्ति जो है संविधान का संघीय लक्षण नहीं है। बाकी लिखित संविधान, शक्तियों का विभाजन, द्विसदनात्मक व्यवस्था, ये सभी जो तीन प्रॉपर्टीज़ हैं, जो तीन लक्षण हैं, ये हमारे भारतीय गणतंत्र के संविधान के हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट यहाँ पर कहा है कि प्रदीप शाह के शासनकाल में गढ़वाल ने जो है काफ़ी समृद्धि प्राप्त की थी, तो वो सिंहासन पर कब बैठे ये बताना है। तो प्रदीप शाह जो थे ये बैठे थे दोस्तों 1717 में, ऑप्शन सी होना था इसका करेक्ट आंसर। तो 1717 में जो है प्रदीप शाह के शासनकाल में जो है गढ़वाल के ने जो है काफ़ी समृद्धि प्राप्त की थी, यानी कि काफ़ी अमीर इसमें बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द कौन सा है? तो ये साइंस से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर अगर आप देखें स्कर्वी जो है विटामिन सी से होता है, सूखा रोग विटामिन डी से होता है, और जो डी है रतौंधी ये विटामिन ए से होता है, जबकि इन्फ्लुएंजा जो है ये विटामिन से नहीं होता है, तो ये विषम हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर होना था ऑप्शन बी इन्फ्लुएंजा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि जौनसार क्षेत्र में कितने सियाणा क्षेत्रों का एक सदर सियाणा होता है, यानी कि कितने जो सियाणा क्षेत्र हैं उनको मिलाकर एक सदर सियाणा बनता है, ये बताना था। तो करेक्ट आंसर था ऑप्शन ए चार, जो कि बहुत ही डीपली क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सौभाग्य योजना का उत्तराखंड में कब शुभारंभ किया गया? तो सौभाग्य योजना जिसको हम प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना के नाम से भी जानते हैं, ये शुरू की गई थी 9 मार्च 2018 को। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 9 मार्च 2018। और इसके अंतर्गत हर घर में जो है बिजली को आसानी से पहुंचाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। तो ये जो है योजना 9 मार्च 2018 को शुरू की गई उत्तराखंड में। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है कि निम्न में से प्रख्यात गढ़वाली रचना भूमियाल जो है ये किनके द्वारा लिखी गई है? तो जो गढ़वाली रचना है भूमियाल ये लिखी गई है दोस्तों ऑप्शन सी अबोध बंधु बहुगुणा। तो करेक्ट आंसर होगा option B Abodh Bandhu Bahuguna. Next question है कि मार्मा गोवा जो पतन है ये कहाँ पर स्थित है? तो मार्मा गाँव जो पतन है दोस्तों ये स्थित है गोवा में। तो करेक्ट आंसर होना था इसका ऑप्शन बी। और बता दें जो मार्मा गाँव गाँव पतन है यानी कि जो मार्मा गाँव पोर्ट है ये जुआरी नदी की एस्चुरी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि अल्मोड़ा में होम रूल आंदोलन जो था ये शुरू हुआ था कब? तो अल्मोड़ा में होम रूल आंदोलन शुरू किया गया था 1914 में। और बता दें कि विक्टर मोहन जोशी, बद्रदत्त पांडे, चिरंजी लाल, हेमचंद्र आदि के प्रयासों के द्वारा जो है अल्मोड़ा में 1914 में ये होम रूल आंदोलन शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर फिर से रीजनिंग का पूछा गया है और यहाँ पर रीजनिंग के जो है इस पेपर में काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं और काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इसमें आपको ट्रिक लगानी है और बताना है कि इसमें जो क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर क्या आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों ट्रिक जो है यहाँ पर सिंपल ट्रिक है। यहाँ पर दोस्तों पिचासी में जो है सत्रह से आपको भाग देना है और जितना आएगा उसमें तीन की गुणा करनी है और यहाँ बॉक्स फिल हो जाएगा। इसी में ये ऐसी ट्रिक इसमें लगेगी, ऐसी इसमें लगेगी। तो इसमें हम पहले करके देख लेते हैं।
चलिए दोस्तों सबसे पहले हम भाग देते हैं पिचासी में आपका सत्रह से भाग देते हैं। तो अगर आप इसमें भाग देंगे तो आपका आएगा पाँच, और पाँच में अगर आप गुणा करेंगे तीन की तो आपका आंसर आएगा पंद्रह, जो कि यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट बैठ रहा है। इसी तरह से अगर हम यहाँ पे सेकंड बॉक्स के लिए चलें तो नब्बे में आप पंद्रह से भाग दें तो आपका आंसर आएगा छः, और छः में अगर आप तीन की गुणा करेंगे तो आपका आएगा अट्ठारह, जो कि इस बॉक्स में बिल्कुल सही बैठ रहा है। इसी तरह आप छिहत्तर जो है इसमें भाग दें उन्नीस से, अगर आप उन्नीस से भाग देंगे तो आपका आएगा उन्नीस चौक चार से जाएगा ये, और चार में अगर आप तीन की गुणा करेंगे तो आपका आंसर आएगा बारह। तो यानी इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन डी बारह। तो यानी कि सेवेंटी टू वाले का जो आंसर है वो ऑप्शन डी होना था बारह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में अल्मोड़ा में आयोजित कुमाऊं परिषद के पहले अधिवेशन की जो अध्यक्षता थी वो किसके द्वारा की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये दोस्तों की थी जयदत्त जोशी के द्वारा, ऑप्शन बी होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि अमेरिका की स्वतंत्रता संग्राम के दौरान ब्रिटिश सेना का जो थी उसके कमांडर कौन थे? तो ब्रिटिश सेना के कमांडर थे चार्ल्स कार्नवालिस, ऑप्शन ए होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। बता दें कि जो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम था ये बोस्टन की चाय पार्टी जो कि दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई थी उससे प्रारंभ हुआ था जो अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम था, और इस संग्राम का जो नायक था वो जॉर्ज वाशिंगटन था। बता दें कि अमेरिका को जो स्वतंत्र, स्वतंत्रता है वो चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को प्राप्त हुई थी। चलिए देख लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर कि चंद राज्यों में जो चंद राज्य था उसमें नगद प्राप्त किए जाने वाला जो भूकर था उसको क्या कहते थे? तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी डीपली पूछा गया है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए सिरती। तो जो चंद राज्य था उसमें नगद प्राप्त किया जाने वाला जो भूकर था वो उसको हम सिरती कहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एन ई ए यानी कि E N I A C की पूरा रूप क्या है? तो दूसरा क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछा गया है। तो दोस्तों इसका पूर्ण रूप होता है electronic numerical integrator and computer. तो बी होना था इसका करेक्ट आंसर। बता दें कि जो एनिएक था ये विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि निम्न में से कि जो गढ़वाल दर्शन है इसके पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहाँ पर दोस्तों शिवानंद नौटियाल, ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर। जो शिवानंद नौटियाल हैं इन्होंने गढ़वाल दर्शन नामक पुस्तक लिखी है। बता दें जो शिवानंद नौटियाल हैं ये उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले के कोठला ग्राम से थे और इनका जन्म अठारह जून 1936 को हुआ था। और दोस्तों बता दें इनकी अन्य जो रचनाएं हैं वो हैं गढ़वाल के लोक नृत्य, तपोभूमि गढ़वाल, शैलोदय जो कि इनका पत्र था आदि जो रचनाएं हैं गढ़वाल दर्शन के साथ इनकी जो हैं प्रमुख रचनाएं हैं। तो याद रखिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर है जो गढ़वाल दर्शन है इस ये पुस्तक लिखी है doctor Shivanand Nautiyal, option A जो कि पौड़ी गढ़वाल जिले के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर फिर से रीजनिंग का पूछा गया है। और दोस्तों क्वेश्चन कह रहा है कि एक निश्चित कूट में वन टू फोर फाइव को थ्री, थ्री फोर फाइव एट को फाइव, इसी तरह से फोर फाइव सिक्स नाइन को सिक्स से कूटित किया जाता है, तो फाइव सिक्स एट नाइन को किससे कूटित किया जाएगा ये बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो ट्रिक रहेगी वो ये रहेगी कि जो वन टू फोर फाइव है इसको आप इन सब की एक एक डिजिट को जोड़ लीजिए। तो अगर आप one plus two plus four plus five इनको जोड़ेंगे तो आपका जो आएगा वो आएगा रिजल्ट ट्वेल्व आएगा, और ट्वेल्व में आपको सिंपली चार से भाग देना है। तो चार से अगर आप भाग देते हैं तो आपका आता है थ्री, तो यहाँ पर इसकी कोडिंग की गई है थ्री से। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट पे देखते हैं, अगर हम थ्री फोर फाइव एट तो इसको भी जोड़ लेते हैं, तो थ्री फोर फाइव और एट को अगर आप जोड़ेंगे तो आपका आएगा आंसर ट्वेंटी, ठीक है। और ट्वेंटी में अगर आप फोर से डिवाइड दोगे तो आपका आएगा फाइव, जो कि यहाँ पे इसकी कोडिंग है। इसी तरह से आप जो है नेक्स्ट वाले का निकाल सकते हैं फोर फाइव सिक्स नाइन का, तो इसको अगर आप जोड़ेंगे तो आपका आएगा ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर में अगर आप फोर से डिवाइड दोगे तो आपका आएगा सिक्स, जो कि इसकी कोडिंग है। तो इसी तरह से करेक्ट आंसर लेने के लिए यहाँ पर five plus six plus eight plus nine को अगर आप जोड़ लेते हैं तो आपका जो टोटल आएगा वो आएगा ट्वेंटी एट, और अगर आप इसमें फोर से डिवाइड देते हैं तो आपकी इसकी कोडिंग आएगी सेवन। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर था सेवेंटी एट वाले का ऑप्शन बी सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मद मद मदमहेश्वर में भगवान शिव की प्रतिमा के किस भाग की पूजा की जाती है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मदमहेश्वर में भगवान शिव के प्रतिमा के जो नाभि है उस भाग की पूजा की जाती है। तो करेक्ट आंसर होना था इसका ऑप्शन ए। बता दें दोस्तों कि उत्तराखंड में पंच केदार हैं, इनके नाम और इनके इन किस केदार में किस भाग की पूजा की जाती है ये इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप जान लीजिए। तो पहला जो है दोस्तों यहाँ पर केदारनाथ है, जो पंच केदार है, जो कि रुद्रप्रयाग जिले में है और यहाँ पर शिव के प्रतिमा के पिछले भाग की पूजा की जाती है। सेकंड केदार है तुंगनाथ, ये भी रुद्रप्रयाग में है, यहाँ पर भुजा की पूजा की जाती है। तीसरा है मदमहेश्वरनाथ, जो कि रुद्रप्रयाग जिले में ही है, यहाँ पर भी शिव की प्रतिमा के नाभि की पूजा की जाती है। चौथा है रुद्रनाथ, जो कि चमोली जिले में है और यहाँ पर शिव के प्रतिमा के मुंह की पूजा की जाती है। और पांचवा और अंतिम जो पंच केदार है वो है कल्पेश्वरनाथ, जो कि चमोली में है, यहाँ पर शिव की प्रतिमा के केश की पूजा की जाती है। डिटेल आपके सामने है, आप चेक कर सकते हैं। तो ये सभी डिटेल आप याद रखिएगा, एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन आगे भी पूछा जा सकता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है यहाँ पर कि भारत में एम आर टी पी कानून को निरस्त करने का सुझाव निम्न में से किस समिति ने दिया है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी राघवन समिति। तो राघवन समिति के द्वारा भारत में एम आर टी पी यानी कि मोनोपोलिस्टिक रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिस जो कि उन्नीस सौ उनसठ में 1969 में बनी थी, इसको बंद करने का जो सुझाव है वो राघवन समिति के द्वारा दिया गया है। बता दें कि जो एम आर टी पी है यानी कि मोनोपोलिस्टिक रिस्ट्रिक्टिव ट्रेड प्रैक्टिस, ये 1969 में बनी थी और इसका उद्देश्य आर्थिक शक्ति के केंद्रीकरण को रोकना और एकाधिकार पर नियंत्रण रखना था। तो ये इसका उद्देश्य था।
1969 में। तो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन सी राघवन समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टिहरी रियासत में पौन टूटी किस प्रकार का कर था? तो दोस्तों जो टिहरी रियासत थी वहाँ पर जो ये पौन टूटी है एक प्रकार का आयात और निर्यात कर था, यानी कि वस्तुओं को आन लाने और ले जाने में जो कर लगता है वो था। तो पौन टूटी जो था एक आयात निर्यात कर था, ऑप्शन बी होना था इसका करेक्ट आंसर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन था एग्जाम में जो पूछा गया है कि फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी कि एमएसपी को जो अनुशंसा है उसकी अनुशंसा कौन करता है? तो इसका दोस्तों करेक्ट आंसर यहाँ था ऑप्शन ए CACP, जिसकी फुल फॉर्म होती है commission for agricultural cost and price यानी कि कृषि लागत और मूल्य आयोग। तो इसकी फुल फॉर्म से ही इसका नाम का पता लग रहा है कि जो कृषि मूल्य लागत और मूल्य आयोग है यानी कि CACP है, यही फसलों के न्यूनतम समर्थन मूल्य की अनुशंसा करता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। बता दें कि जो कृषि लागत और मूल्य आयोग था यानी कि commission for agriculture cost and prices था, इसकी स्थापना 8 जनवरी 1965 में की गई थी। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट है कि झुमड़ा क्या है? तो झुमड़ा दोस्तों जो है ये एक थारुओं का नृत्य गीत है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, थारुओं का नृत्य गीत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द पॉपुलेशन बम जो पुस्तक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो द पॉपुलेशन बम जो है ये पुस्तक लिखी है पॉल आर एहरलीच ने। ऑप्शन ए होगा यहाँ पे सही आंसर। और इन्होंने ये बुक 1968 में लिखी थी, प्रकाशन इसका 1968 में हुआ था, जो द पॉपुलेशन बम है, और इसके लेखक हैं पॉल आर एहरलीच, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अलविदा कुमाऊं यानी कि कुमाऊं से गोरखों की वापसी, इस पुस्तक के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी डीपली क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये इसका आंसर रहेगा option B professor L L Sharma. तो प्रोफेसर एल एल शर्मा जो थे इन्होंने अलविदा कुमाऊं, कुमाऊं से गोरखों की वापसी नामक पुस्तक जो है ये लिखी है। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1815 ईस्वी में भारत का पहला सर्वेयर जो जनरल जो था वो किसे नियुक्त किया गया? तो 1815 में भारत का पहला सर्वेयर जनरल जो था इसे नियुक्त किया गया था, ये थे कॉलिन मैकेंजी। तो कॉलिन मैकेंजी को जो है भारत का पहला सर्वेयर जनरल बनाया गया था 1815 में। नेक्स्ट है कि अल्मोड़ा जनपद में चनौदा में गांधी आश्रम की स्थापना किसने की? तो अल्मोड़ा जनपद यानी अल्मोड़ा जिले के चनौदा में गांधी आश्रम की स्थापना शांतिलाल त्रिवेदी के द्वारा की गई थी। ऑप्शन ए होगा करेक्ट आंसर। और इन्होंने 1937 में गांधी आश्रम की स्थापना की थी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कंप्यूटर से पूछा गया है, यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन आ गया है यहाँ पर कंप्यूटर से। तो यहाँ पर पूछा गया है कि एम एस एक्सेल में चयनित पंक्तियों को छिपाने के लिए शॉर्टकट की क्या है। तो जो एम एस एक्सेल जो स्प्रेडशीट होती है उसमें अगर आपने जो भी पंक्तियाँ यानी कि जो आपने रोज़ सेलेक्ट की हैं, रोज़ यानी कि इस तरह से, तो जो आपने सेलेक्ट किया अगर आपको उनको छुपाना है तो आप किस शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे, तो आप यूज़ करेंगे ऑप्शन सी कंट्रोल प्लस नाइन। तो कंट्रोल प्लस नाइन से जो रोज़ हैं वो छिप जाएंगी यानी कि हाइड हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरकार ने भोटिया जनजाति को अनुसूचित जनजाति यानी कि एसटी में अधिसूचित कब किया? तो जो थारू, जौनसारी, बोक्सा, भोटिया, राजी हैं, इन सभी जनजातियों को जो अनुसूचित जनजाति में डाला था एसटी में, वो डाला था 1967 में। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए 1967। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से रीजनिंग का पूछा गया है, तो काफ़ी क्वेश्चन जो है रीजनिंग से आए हैं। यहाँ पर ये देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट दिया है कि ए ए बी से अधिक अंक अर्जित करता है, यानी कि ए के जो मार्क्स हैं वो बी से ज़्यादा हैं, पहला स्टेटमेंट ये कहता है। दूसरा कह रहा है कि बी सी से कम अंक अर्जित करता है, यानी बी के मार्क्स सी से कम है, यानी कि जो सी है वो ज़्यादा मार्क्स प्राप्त करता है बी से। उसके बाद पूछा, उसके बाद कहा गया है थर्ड स्टेटमेंट में कि सी ए से अधिक अंक अर्जित करता है, यानी सी के जो मार्क्स हैं वो ए से ज़्यादा हैं। और उसके बाद ये कहा गया है जो डी है वो ए से अधिक, यानी कि जो डी है वो ए से अधिक, यानी कि ए से अधिक डी अंक प्राप्त करता है, और लेकिन इसके अंक सी से कम होते हैं। तो अगर आप इनको कंबाइन करेंगे तो इनको कंबाइन करने पर आपका आएगा सी, ठीक है, greater than D greater than A फिर ग्रेटर देन बी, इस तरह से आपका ये आ जाएगा। अगर आप इनको कंबाइन करते हैं तो इस हिसाब से ये आपका जो है स्टेटमेंट के हिसाब से सही बैठेगा। चलिए एक बार देख लेते हैं स्टेटमेंट के हिसाब से सही बैठ रहा है या नहीं। तो दोस्तों सी लिखेंगे सबसे पहले, फिर डी आएगा, फिर ए आएगा और उसके बाद आपका बी आएगा। तो यहाँ पे देखिए ये बोल रहा है ए बी से अधिक अंक प्राप्त करता है, तो यहाँ पे ये बिल्कुल स्टेटमेंट सही चल रहा है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है कि बी सी से कम अंक अर्जित करता है, तो जो बी है वो सी से कम अंक अर्जित कर रहा है, बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पर, यहाँ पे इसके हिसाब से देख सकते हैं आप। सी ए से अधिक अंक अर्जित करता है, ये भी यहाँ से इस हिसाब से करेक्ट है क्योंकि एरो इधर है, तो सी का जो मार्क्स हैं वो इसके ज़्यादा हैं ए से, और डी जो है ए और सी के बीच में, तो ये डी यहाँ पे देख सकते हैं आप सी और ए के बीच में है, तो इस हिसाब से ये बिल्कुल करेक्ट हो रहा है। और सबसे पहले आ रहा है सी, इसका मतलब सबसे अधिक अंक जो प्राप्त किए हैं वो सी ने प्राप्त किए हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं, तो करेक्ट आंसर रहेगा option B C. Next question है कि रांसी स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों रांसी जो है ये पौड़ी गढ़वाल जिले में है, तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, तो पौड़ी गढ़वाल जिले में है रांसी स्टेडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर फिर रीजनिंग का पूछा गया है, तो देख लीजिए आप, काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए हैं रीजनिंग के। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कह रहा है कि मैच को ये लिखा जाता है, बॉक्स को सी क्यू ए लिखा जाता है, तो नोटबुक को क्या लिखेंगे? तो दोस्तों यहाँ पर इन्होंने सिंपली जो है यहाँ पर एक एक गैप लेके चले हैं। यहाँ पर देखिए अगर हम बात करें पहले वाला जो वर्ड दिया है M A T C H, तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपको एक भी नहीं छोड़ना है, तो यहाँ पर बिना लेटर का गैप करें आपके सीधा आएगा एम से एन। इसी तरह से यहाँ पर एक छोड़ के चलना है तो बी छोड़ेंगे सी आ जाएगा। इस तरह से यहाँ पर आपको दो छोड़ने हैं तो दो छोड़ेंगे आपका यहाँ पे डब्लू आ जाएगा। इसी तरह से यहाँ पर आपको तीन छोड़ देने हैं, फिर इसका इससे आपका जी आ जाएगा, और जब आप यहाँ पे चार छोड़ेंगे तो चार छोड़ने पर आपका यहाँ पे एम आएगा। तो इसी तरह से ये ऑर्डर यहाँ पे चलेगा, और इस ऑर्डर में अगर आप नोटबुक को लिखने बैठेंगे तो एन में आप जीरो कुछ नहीं छोड़, एन में अगर आप एक छोड़ेंगे, जीरो छोड़ेंगे तो आपका ओ आ जाएगा, एन ओ, ओ के बाद एक छोड़ेंगे तो आपका पी आ जाएगा लेटर। उसके बाद अगर आप टी में इस तरह से एक दो छोड़ेंगे तो आपका क्या आ जाएगा, डब्लू आ जाएगा। इसी तरह से आपका डी वाला जो ऑप्शन है ये मैच हो जाएगा, तो इसका करेक्ट आंसर जो रहेगा ऑप्शन डी रहेगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट है यहाँ पर कि हिमालय पर्वत श्रृंखला की उत्पत्ति भारतीय भूखंड के किसके साथ टकराने के परिणाम स्वरूप हुई थी। तो भारतीय भूखंड था एक और कौन सी चीज़ होती उसके टकराने के परिणाम स्वरूप हिमालय पर्वत श्रृंखला बनी है, ये बताना है। तो दोस्तों ये था यूरेशियाई भूखंड, ऑप्शन डी होगा करेक्ट आंसर। तो यूरेशियाई भूखंड और भारतीय भूखंड के टकराने पर जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है ये बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय होता है इसके न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं इनका कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। बता दें जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है इसकी स्थापना तीन अप्रैल 1946 को हुई थी और इसका मुख्यालय हेग नीदरलैंड में है और इसकी जो सरकारी भाषाएं हैं वो अंग्रेजी और फ्रेंच है। तो ये जो डिटेल है इसको भी आप याद रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है जो आने वाले एग्जाम होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1815 ईस्वी में संगोली की संधि उत्तराखंड अंग्रेजी शासन के अंतर्गत आया। तो 1815 ईस्वी में जो संगोली की संधि हुई थी उसमें उत्तराखंड जो है अंग्रेजी शासन के अंतर्गत आ गया था। और वर्तमान में जो संगोली है ये कहाँ पर स्थित है ये बताना है। तो वर्तमान में दोस्तों जो संगोली है ये बिहार राज्य में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर होना था ऑप्शन बी बिहार राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड यानी कि securities exchange board of India यानी कि सेबी की जो स्थापना है ये कब की गई। तो सेबी की स्थापना दोस्तों 1988 यानी कि 1988 में की गई थी। तो करेक्ट आंसर होना था इसका 1988। बता दें कि जो सेबी है इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और पूछा गया है कि जो उत्तराखंड उच्च न्यायालय था उसमें जो नैनीताल का भवन है उसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था। तो दोस्तों उत्तराखंड उच्च न्यायालय में जो नैनीताल में जो भवन है ये निर्माण कराया गया था सन टोनी मैकडोनाल्ड के द्वारा। तो करेक्ट आंसर होना था इसका ऑप्शन सी। तो याद रखिएगा कि सन टोनी मैकडोनाल्ड जो हैं इन्होंने उत्तराखंड उच्च न्यायालय के नैनीताल के भवन का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का वह राज्य जिसमें गोरान घाट दर्रा स्थित है। तो गोरान घाट दर्रा जो है दोस्तों राजस्थान में स्थित है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि वन पंचायत सामुदायिक वन की व्यवस्था को ब्रिटिश शासकों के द्वारा विधिक रूप से यानी कानूनी रूप से समर्थन कब दिया गया। तो यानी कि वन पंचायत जो नियम थे ये कब आए ये बताना है। तो ये आए थे दोस्तों 1931 में। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी 1931। तो 1931 में जो वन पंचायत की व्यवस्था थी इसको ब्रिटिश शासकों के द्वारा कानूनी रूप से समर्थन दिया गया था। और वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है इस पेपर का कि मौर्य साम्राज्य के जो पांच प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे वो कौन कौन से थे। तो जो दोस्तों मौर्य साम्राज्य था इसके पांच प्रमुख राजनीतिक केंद्र जो थे उनके नाम थे पाटलिपुत्र, तक्षशिला, उज्जैनी, तोसली और स्वर्णगिरी। तो इसका करेक्ट आंसर होना था ऑप्शन ए। तो तो दोस्तों ये था आपका 25 नवंबर 2018 को उत्तराखंड के Group-C का सॉल्व पेपर, जिसमें हमने आपको सभी क्वेश्चन जो हैं आसान और जो है डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया है ताकि आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा याद रहें और आप एग्जाम में जो है ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन कर सकें। यहाँ पर दोस्तों ये ऑफिशियल आंसर की है, यहाँ पर जो है ये आंसर की सभी चारों सेट के आंसर की है, आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आपको जो है अपने आंसर मैच कर लीजिए। आप जो है इस ऑफिशियल आंसर की को डिस्क्रिप्शन से जो लिंक दिया है वहाँ पे जाके भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करना नहीं भूलिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल knowledge vaani को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thanks for watching.